Treatment of bulimia nervosa, family therapy. So now we will discuss about कि जो बुलिमा नर्वोसा है वो फैमिली थेरेपी के थ्रू हम किस तरह ट्रीट कर सकते हैं। There are so many other family therapy approaches too, लेकिन हम आज इसकी बात करेंगे वो है मॉट्सले मेथड। मॉट्सले मेथड जो है वो मेनली तीन चीज़ों को फोकस करता है। पहली चीज़ वो किस चीज़ को फोकस करता है कि जो टीन एजर्स हैं उनके अनहेल्दी ईटिंग बिहेवियर्स के बारे में उनको एक्सप्लेन किया जाए और उसकी हेल्प से उनको स्टॉप किया जाए। अब जो अनहेल्दी ईटिंग बिहेवियर्स हैं वो क्या हैं कि एक ही वक्त में बैठ के बहुत ज़्यादा फूड इनटेक करना, तो उनको ये बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जो फूड है उसको उन्होंने किस तरह फुल डे के अंदर डिवाइड करना है। अब जब ये चीज़ है जहाँ हम बात कर रहे हैं कि अनहेल्दी ईटिंग बिहेवियर्स को हमने चेंज करना है, वहीं पे हम एक और बात करेंगे कि मेनली जो फैमिली होती है उसको भी प्रॉब्लम हो रहा होता है बच्चे के इस किस्म के बिहेवियर की वजह से। तो उसमें हमने फैमिली को ये भी बताना होता है कि ये जो प्रॉब्लम है ये किस तरह डेवलप हो रहा है, इसके कॉजेज़ क्या हैं, फैमिली का उसमें रोल क्या है और फैमिली उसमें किस तरह क्लाइंट को हेल्प कर सकती है। ठीक है, तो उसके थ्रू जो कंट्रोल है क्लाइंट का अपनी ईटिंग के ऊपर वो उसको हम रीगेन कराते हैं। मिसाल के तौर पर उनको ये एक्सप्लेन किया जाता है फैमिली की प्रेजेंस के अंदर कि जो फूड वो ले रहा है उसकी कैलोरीज कितनी है, उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ कितनी हैं और घर के अंदर जो फूड इनटेक का जो एक पैटर्न है वो कैसा है और उस पैटर्न को हम किस तरीके से चेंज कर सकते हैं और किस तरह फैमिली को उसमें इन्वॉल्व किया जा सकता है। इसके साथ साथ ये चीज़ देखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि सर्टन टाइम जो फैमिली होती है उसका इतना ओवर क्रिटिकल एटीट्यूड हो सकता है टुवर्ड्स द क्लाइंट कि वो उसके ईटिंग बिहेवियर्स को हर वक्त माइन्यूटली मॉनिटर कर रहे होते हैं। तो वहाँ पर भी थोड़ी सी जो स्पेस है वो देने की ज़रूरत होती है क्लाइंट को। इसके साथ साथ फैमिलीज़ को ये भी एक्सप्लेन किया जाता है कि जो बच्चे का कंट्रोल है फूड के ऊपर वो उसका इनर कंट्रोल डेवलप करना ज़्यादा ज़रूरी है। इट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट कि फादर या मदर उसको पॉइंट आउट करें टू स्टॉप ईटिंग, नहीं, इट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट कि बच्चा इंटरनली इस चीज़ को डेवलप करे कि उसने एक टाइम में कितना फूड जो है वो इनटेक करना है। तो जो फैमिली की इंटरेक्शन पैटर्न है in reference to taking food उसके ऊपर जो काम करना है वो मेन ऑब्जेक्टिव है। और इसके साथ साथ जो क्लाइंट है उसके अंदर जो उसका इंटरनल कंट्रोल है टूवर्ड्स द फूड वो जो डेवलप करना है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। ये हमेशा याद रखिएगा कि अक्सर फैमिलीज़ जिसके अंदर ईटिंग डिसऑर्डर्स डेवलप होते हैं वहाँ पर जो पेरेंट्स होते हैं उनका जो एटीट्यूड होता है towards the children, towards their eating behaviour, वो बहुत ज़्यादा ओवर क्रिटिकल होता है और बहुत ज़्यादा ओवर इन्वॉल्व होता है। तो जब भी पेरेंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा किसी चीज़ के अंदर ओवर इन्वॉल्व हो जाते हैं और जो बाउंड्रीज़ हैं वो अनमैच्ड हो जाती हैं, तो हम ये कहते हैं कि जो प्रॉब्लम्स हैं वो उस तरह के इन्वायरमेंट के अंदर ट्रिगर करती हैं। तो आपने ये देखना है और ये भी देखा गया है कि यूजुअली होता क्या है कि जो फादर फिगर है वो ज़्यादा क्रिटिकल होता है टूवर्ड्स द फीमेल डॉटर, ठीक है। अब जिस तरह अगर हम ये कह रहे हैं कि जो डॉटर है उसकी तरफ फादर क्रिटिकल है, तो हो क्या रहा है कि जो डॉटर है वो इस चीज़ को इस तरह अंडरस्टैंड करी है या इस तरह प्रोसेस करी है कि जो मेल फिगर्स हैं, यानी जो भी उसका मेल पार्टनर होगा वो उसे अप्रूव नहीं करेगा अगर उसकी बॉडी की शेप और वेट जो है वो कल्चरली डिज़ायरेबल नॉर्म्स के अकॉर्डिंगली डेवलप नहीं होगा। तो ये जो साइकिल है जब वो इस तरीके से डेवलप होता है जिसकी वजह से जो सेल्फ एवेल्यूएशन है वो मूव कर जाती है from the personality characteristics towards the physical evaluation, ठीक है। तो इस पूरे प्रोसेस को अंडरस्टैंड करवाया जाता है, फैमिली को एक्सप्लेन कराया जाता है और आफ्टर एक्सप्लेनेशन जो न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ होती हैं वो क्लाइंट को बताई जाती हैं ताकि जो उसका इंटरनल कंट्रोल है वो उसको रीगेन कर सके। Thank you.